नमस्क्राइब फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई.com हम अभी तक बार रहते हैं एकाउंट किसे कहते हैं एकाउंट के बारे में हम जाने जर्नल किसे कहते हैं यह सब जाने हम बुक्किपिंग क्या होती है इस बारे में हमने वीडियो बनाई और आज हम बात करेंगे कि जर्नल का जो अगला पार्ट है अगला कदम जो जर्नल के बाद जो पोस्टिंग कहां पर की जाती है है किस नई पध्धति मिक के अंतर्गत यह सब काम होता यह कह सकते हैं आप खाता भई क्या है इस बारे में हम जानते हैं हर एक व्यापारी अपने जीवन में ९ह बिलें दें करता है तो वो सबसे पहले इतना पता होता है कि हम ने इससे इतना लिया इनको इतना लिया जो भी चीजे जो भी ट्राइशन को उसको उस में लिख लेता है लेकिन उसको यह नहीं पता चलता कि किस कश्टमर को हमसे कितना लेना है एक एक्ट्वल एमाउंट हमें टोटल एमाउंट नहीं पता चलता कि कितना हम उनसे डेविट हो रहे हैं कितना क्रेडिट हो रहे हैं तो उस बारे में अगर जानना है तो हमको फिर आगे की जो कड़ी है लेजर उसके बारे में जानना पड़े है जर्नल में सब एकाउंट को या कैया करते हैं और जब तैयार करते हैं तो ँसी क्रिया को हम कहते हैं लेजर खाता भई वह ही काम वही चीज वही is Ex raptory जो है आथ वह दो हमगद करते हैं मतलब कि हम खातों करते हैं कि लिक्ष parked जो लिखते हैं एक उसे पोस्टिंग कहते हैं नहीं जहना है है उसके बाद आता है आपका खाता भाई दिखता कैसा है तो हम आपको दिखा देते हैं कि खाता भाई आपका जो है फॉर्मेट कैसा दिखता यह आपके डिस्प्ले पर आ गया सामने स्क्रीन पर आपके आ रहा है नेम आफ एकाउंट मतलब जो भी एकाउंट हमारा रहेगा या capital का रहेगा या sales का purchase का इसी तरीके से सब accounts को ले जाएंगे left side में आपके debit होता है right side में credit होता है आपके journal में क्या होता था कि एक ही दो column होते थे अगल वगल उसमें एक में debit की आपके रखम लिखी जाती थी एक में credit की लेकिन इसमें क्या है ऐसा नहीं होता है इसमें अलग अलग जो है इसके parts बना दिये हैं कि debit का अलग रहेगा credit का अलग रहेगा debit के part में जो भी आप entry सुरू करेंगे उसको two से सुरू करेंगे और credit में जो भी entry आप सुरू करेंगे उसको कोट वाई से सुरू करेंगे तो इसका फॉर्मेट आपके सामने है कि रेट हो गया इक परटिकुलर हो गया दूसरा जेएफ हो गया उसके बाद हो एमाउंट फिर अगला जो आपका क्रेडिट का पच्छा जाता है डेट प्रेडिकुलर जी अफ और इमाउंट इस बारे में आपको डीटेल में फिर कभी बताएंगे आईए हम जानते हैं कि खाता भाई कहते कि इसको खाता भाई एक ऐसी पुस्तक है जिसमें सभी व्यापार चांट में जितना रहेगा डेवीट ये उसको उसी एकांट में हम एक जगह चाठ के लिग देंगे यह बाटली बाजी का कहना था कि कि अब हम जानते हैं कि खाता भाई का अर्थ क्या होता है खाता भाई व्यापार के एक महत्तुपूर्ण पुस्तक है इसमें सभी प्रकार व्यक्तिगत वास्तिविक तता नाम मात्र खाते अलग-अलग प्रिष्टों पर बनाए जाते हैं। सभी प्रिष्टों पर क्रम संख्या लिखी जाती है। आरंब में कुछ प्रिष्ट विसर सूची इंडेक्स के लिए छोड़ दिये जाते हैं। जिसकी सहायता से किसी भी खाते को तुरंट ढूंडा जा सके। प्राय एक खाते के लिए एक प्रिष्ट या अधिक प्रिष्ट नियत किया जाते हैं। खाता भही में एक बहुत ही इंप्रॉटन बुक होती है। है कि जो भी आपके तीन प्रीकार भी खाते होते हैं। हमने आपको पिछली इसकी वीडियो बनाके बतारा थकि कि कितने प्रकारभ ये खाते होते हैं। कैसे उस्ते की जाती है ہیں। इसषнения करें आपको समूशे और ये परिपर पने नमें करोगों करनें मम करें क्यृ यहां कि रहेगी अगर देइबिक में क्रेडिक है और उसकी इंटिर कर देते हैं कि अगर हम और पहली चीज्ज के पहला फेच घौतume के हम इंडेक्स के लिए छोड़54 है जैसे आपने वक消息 हमेसा बॉक में इंडेक्स के लिए आप छोड़ेंगे तो कौन से पेज़ पे आपने किसका एकाउंट उपेंड किया है उसके बारे में आप आसानी से जानकारी कर पाएंगे अगर आप इंडेक्स बनाते हैं तो कि हम बात करते हैं कि खाता भाई की परिभाशा क्या है इस्टेंडले आर रॉलेंड के अंसार पुस्तपालन एंवं लेखा कर्म की पुस्तखाता भाई है जिसका प्रतेक प्रिष्ट उद्वाधर रूप में दो भागों में बाट दिया था बाया भाग रिणी यानिकि डेव और थमने आपको बता दिया खौर में भी बता दिया और हमारी वीजियो लेकर आएंगे तक के लिए नमस्क्ताइब